देवी भारती का निर्णय भारत देश के कालांतर में उस समय की घटना है जब संस्कृत के दो बड़े विद्वानों शंकराचार्य और मंडन मिश्र के बीच शास्त्रार्थ छिड़ा हुआ था। इस शास्त्रार्थ की निर्णायिका मंडन मिश्र की धर्म पत्नी देवी भारती थी। यह शास्त्रार्थ कई दिनों तक चलता रहा, लेकिन जीत हार का फैसला नहीं हो पाया था। तभी देवी भारती को अचानक एक आवश्यक काम से कुछ देर के लिए बाहर जाना पड़ा। बाहर जाने से पहले दोनों संस्कृताचार्यों के गले में एक एक फूलमाला डालते हुए वह बोली, आर्यों, मुझे कुछ देर के लिए बाहर जाना पड़ रहा है, इसलिए मेरी अनुपस्थिति में निर्णायक वाला मेरा कार्य ये मालाएँ ही करेंगी। इतना कहकर देवी भारती वहाँ से बाहर चली गई। इधर उन दोनों विद्वानों ने मध्य शास्त्रार्थ पर्याप्त देर चलने के पश्चात देवी भारती के आने से पूर्व समाप्त हो गया। थोड़ी देर बाद देवी भारती अपना काम पूरा करके वापस वहाँ लौट आई। वापस आने पर उन्होंने अपने पति मंडन मिश्र और आदि शंकराचार्य की मालाओं को सतर्कता पूर्वक बारी बारी से देखा, फिर जल्दी ही अपना निर्णय सुना दिया। उनके निर्णय के मुताबिक उनके पति की हार और आदि शंकराचार्य की विजय हुई थी। वहाँ बैठे सभी विद्वानों को उस निर्णय से बड़ी हैरानी हुई कि देवी भारती ने बिना किसी आधार पर अपने ही पति मंडन मिश्र को पराजित करार दे दिया। एक विद्वान ने उससे न रहा गया। उसने जिज्ञासावश देवी भारती से पूछ ही लिया कि देवी, आप तो शास्त्रार्थ के मध्य में बाहर गई हुई थी, फिर लौटते ही अचानक बिना आधार के निर्णय कैसे दे दिया? देवी भारती ने उस विद्वान को नम्रता से उत्तर दिया, हे आर्य, जब उस कोई विद्वान शास्त्रार्थ में पराजित होने लगता है तो वह अपने आप को कमज़ोर मानने लगता है, जिससे उसका हृदय क्रोधित हो उठता है। जब मैं वापस आई थी तो मैंने देखा कि मेरे पति के गले में पड़ी माला के पुष्प क्रोध के ताप से मुरझाए हुए हैं, जबकि इसके विपरीत शंकराचार्य के गले में पड़ी माला के पुष्प अभी भी पूर्व की भांति ताजे हैं। इससे प्रकट होता है कि शंकराचार्य की विजय हुई है। देवी भारती का यह उत्तर सुनकर वह विद्वान चकित रह गया।